हेलो दोस्तों, आप लोग का मेरे YouTube channel go through fine art में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोग के साथ Dsssb के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूं, जो कि KVS, NVS, TGT, NTA, NET, UGC, RPSC सारे ही एग्जाम में बहुत ही लाभकारी होने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और घंटी को ज़रूर दबा दें ताकि इस तरह की वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो आज का पहला क्वेश्चन है गिरी गोवर्धन, जिसे आप जानते ही होंगे। गिरी गोवर्धन एक पेंटिंग है, एक Miniature painting है जो कि बसोली पीरियड का है। तो गिरी गोवर्धन लघु चित्र बसोली शैली से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rasamajari 1694 से 1915 में तैयार हुई, यानी कि Rasamajari जो है आप लोग का 1694 से 95 ईस्वी में तैयार हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है जितपाल के राजकाल में बने चित्रों में Raagmala की प्रति है, यानी कि Raagmala जिसने भी बनाया उसमें से जीतपाल के काल में भी जो है Raagmala की प्रति बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कभी कभी देखिए ये जो जीतपाल वाली क्वेश्चन है ना, ये सब क्वेश्चन बहुत अंदर के क्वेश्चन है, मतलब बहुत पढ़ने के बाद आपको मिलेगा और इस तरह के क्वेश्चंस पूछ दिए जाते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन जरूर देख के जाए। नॉर्मल क्वेश्चन तो सबको पता होता है, बट अगर पूछ देंगे कि Raagmala की प्रति किस किस काल में बनी थी, और मान लीजिए जितपाल दे दे, धृतपाल दे दे, Rasamajari दे दे, कृपाल पाल दे दे, संग्राम पाल दे दे, तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा जीतपाल। जीतपाल के राजकाल में बने चित्रों में Raagmala की प्रति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Raagmala कहाँ संग्रहित है? तो Raagmala जो है विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम में संग्रहित है। विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम में संग्रहित है। गीत गोविंद कब बनकर तैयार हुई? तो गीत गोविंद सन 1730 ईस्वी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rasamajari. Rasamajari तो आप लोग जानते ही होंगे। Rasamajari की कृति है माखन चोर। माखन चोर Rasamajari की कृति है और ये कृति किनके कलेक्शन में है? यह कृति NC Mehta के कलेक्शन में है। Rasamajari का माखन चोर नामक कृति NC Mehta के संग्रह में है। जिन्हें हिंदी समझ में आती है वो संग्रह समझ ले, जिनको संग्रह नहीं समझ में आती है उसके लिए मैं कलेक्शन वर्ड यूज की हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत लोग जानते होंगे जिन्होंने मुगल पढ़े होंगे अच्छे से, Shahjahan के पुत्र का नाम क्या है? तो Shahjahan के पुत्र का नाम Dara shikoh है। और NVS में ये क्वेश्चंस पूछा गया था कि अशोक सम्राट के दादा का नाम या फिर उसके पोता का नाम, ऐसा कुछ पूछा गया था। तो कभी कभी इनके जो दादा के नाम, पोता के नाम, इस तरह के नाम जो है पूछ लिए जाते हैं। तो मुगल हो गए आपके, अशोक सम्राट हो गए, ये सबसे आप लोग उनके पूरे ही क्रोनोलॉजी को, उनके पूरे ही जेनेटिक्स को जरूर देख के जाएं।
क्वेश्चंस और बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, थोड़ा जूम कर लेते हैं। Rajput paintings are originated from Rajasthan.
एगो फराक सलवार
Second number है मातृ मंदिर कहाँ है?
जल्दी से।
मातृ मंदिर पुडुचेरी यानी कि पौंडीचेरी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अकबर पदमसी की मृत्यु कब हुई?
फेर अन्हार हो जेतै, 4:45 बज गेलै।
आप लोग को मालूम होगा कि अकबर पदमसी का देहांत हो गया है रिसेंटली और वो 6 जनवरी 2020 को हुआ है, यानी कि अकबर पदमसी की मृत्यु 6 जनवरी 2020 को हुआ है।
ये आपका पैसा है पापा। हमको पैसा चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रंगोली को अल्पना भी कहते हैं। देखिए रंगोली जो है सब जगह पे ही होता है, इंडिया के सारे ही स्टेट में होते हैं, बट उसकी नाम अलग अलग है। जैसे बिहार में रंगोली को अरिपना कहते हैं, रंगोली को वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल में अल्पना कहते हैं, उत्तर प्रदेश में अलग नाम जैसे जाना जाता है, कन्नड़ा में कन्नड़ जो कि साउथ में पड़ता है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ये सब में अलग अलग नाम से इन लोग को डिनोट किया जाता है। तो अगर पूछ दिया जाए कि रंगोली को और किस नाम से जाना जाता है तो याद कर लीजिए अल्पना जो है वेस्ट बंगाल में और अरिपना जो है बिहार में बोला जाता है, और रंगोली सारी ही इंडिया स्टेट के ये माना जाता है। तो अगर पूछ दिया जाए कि रंगोली कहाँ बनाया जाता है या कहाँ का उत्खनन है या फिर कहाँ एक्सकेवेशन तो नहीं, उत्खनन नहीं, कहाँ की कृति है, तो इंडिया के किसी भी स्टेट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जोगन चौधरी कहाँ के रहने वाले हैं? जोगन चौधरी वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं और ये कला भवन शांति निकेतन से पढ़ाई किए हैं और वहाँ पे बहुत दिनों तक इन्होंने टीचिंग भी किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवर्स एंड टाइड्स डॉक्यूमेंट्री किसकी फिल्म्स है? ये मैं Dsssb के जब क्वेश्चंस करवा रही थी उसमें भी ये क्वेश्चंस आया था। Rivers and tides documentary film जो है एंडी वॉरहल का है। एंडी वॉरहल को अच्छे से पढ़ के जाइएगा, देखिएगा कितने अच्छे से इन्होंने डॉक्यूमेंट्री बनाई है। लकड़ी, जो लकड़ी ट्री से निकलती है वो पेड़ पे इन्होंने एक इंस्टॉलेशन की है, सर्कल बनाए हैं, लकड़ी को ही ऐड करके इन्होंने बर्फ को ऐड कर करके कुछ कृतियाँ बनाई है। जरूर देखिएगा एंडी वॉरहल का river and tides documentary film है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 नंबर, एडवर्ड रूसो कहाँ के रहने वाले हैं? तो एडवर्ड रूसो अमेरिका के रहने वाले हैं। थोड़ा सा जो लिखी हूँ वो क्लियर नहीं है इसलिए मैं रिपीट कर रही हूँ, एडवर्ड रूसो अमेरिका के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिंक पीरियड। पिंक पीरियड को हिंदी में हम लोग गुलाबी काल या गुलाबी अवधि भी कहते हैं। मालूम ही है कि गुलाबी अवधि जो है पाब्लो पिकासो का है और इन्होंने पिंक पीरियड में पाब्लो पिकासो ने काम किया है। इन्होंने ब्लू पीरियड में भी काम किया है, यानी कि नीला पीरियड और गुलाबी पीरियड में पाब्लो पिकासो ने काम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 नंबर, बाटिक में किसका उपयोग होता है? तो बाटिक में मोम का उपयोग होता है और बाटिक जो है कपड़ों पे किया जाता है। तो कपड़े पे जब हम मोम लगाते हैं तो जिस जगह पे हम मोम लगाते हैं उस जगह पे कलर नहीं लगता है और बाकी जगह कपड़ों में कलर लग जाता है और उसी से डिजाइन बनती है, तो उसे हम बाटिक कहते हैं। मोम को हम लोग पिघला लेते हैं और पिघलाने के बाद उसे हम लोग कपड़े पे लगा देते हैं। तो जिस जिस जगह पे आप मोम लगा देंगे वहाँ वहाँ पे कलर का रिएक्शन नहीं होगा। तो याद रखिएगा बाटिक में किस चीज़ का उपयोग होता है, तो बाटिक में मोम का प्रयोग या उपयोग होता है। ये सब क्वेश्चंस आपको कोई नहीं बताएगा, हम लिख के देते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आपको कोई नहीं बताएंगे। इस तरह के क्वेश्चंस NVS, KVS, DSSB ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। और बच्चों जो टेक्सटाइल से नहीं है या फिर जिनके कॉलेज में टेक्सटाइल नहीं होता है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी है जहाँ पे अप्लाइड नहीं रहता है, कहीं पे सेरामिक नहीं रहती है, कहीं पे टेक्सटाइल की कोर्स नहीं होती है, वहाँ के बच्चे जो हैं इस चीज़ से अभिव्यक्त नहीं हो पाते हैं। तो उनके लिए मैं कह रही हूँ कि बाटिक में मोम का प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अवनींद्रनाथ टैगोर। तो अवनींद्रनाथ टैगोर आप लोग को मालूम ही है कि ये पेंटिंग से थे, इन्होंने भारत माता की बहुत ही अच्छी कृति बनाई थी। तो पेंटिंग अवनींद्रनाथ टैगोर के किताब के लेखक जो हैं आर शिव कुमार हैं। एक बुक लिखी गई है आर शिव कुमार के द्वारा, वो है अवनींद्रनाथ टैगोर। उसमें क्या है, अवनींद्रनाथ को के जितने भी पेंटिंग है उन्हीं को उसमें दिखाया गया है। तो उसे जो है आर शिव कुमार ने लिखे हैं। That means simple समझ लीजिए कि अवनींद्रनाथ टैगोर के पेंटिंग के जो बुक है उनके ऑथर जो हैं आर शिव कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेम्परा को। टेम्परा को जो है ना हम लोग डिस्टेम्पर भी कहते हैं। अगर कहीं पे आप लोग को दे दिया जाए कि मान लीजिए गणेश पाइन किस कला में उन्होंने कृति की है, अब दे दे कि हिंदी में ना दे कि टेम्परा ना दे कि डिस्टेम्पर दे दे, ऑयल रंग यानी कि तेल रंग दे दे, वाटर कलर को जल रंग दे दे, एक्रेलिक रंग दे दे, तो आप लोग को डिस्टेम्पर भी बोले तो डिस्टेम्पर मतलब टेम्परा होता है, समझ जाइए। इसलिए मैं ये क्वेश्चन ऐड की हूँ, बाकी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। बट हिंदी अगर पूछ ले, ये मान लीजिए कि कहीं पे आप लोग को डिस्टेम्पर ही दिया हुआ रहे, हिंदी में टेम्परा ना दिया रहे, उस समय आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जो भी आर्टिस्ट डिस्टेम्पर यानी कि टेम्परा मीडियम में काम किए हैं उसे आप लोग डिस्टेम्पर में लिख के आ जाइएगा, यानी कि टेम्परा को डिस्टेम्पर भी कहते हैं। शेरशाह का मकबरा सासाराम में है, बहुत ही इजी क्वेश्चंस। और सासाराम कहाँ है? सासाराम बिहार में है। बोध गया से 2 किलोमीटर नहीं 2 घंटे लगती हैं ट्रेन से जाने में आपको। बोध गया से सासाराम यानी कि गया से सासाराम जाने में 2 आवर्स का टाइम लगता है और वहीं पे शेरशाह का मकबरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है के वेंकटप्पा का पूरा नाम क्या है? तो इस तरह के क्वेश्चन DSSB, KVS, NVS में आजकल मैं देख रही हूँ कि फुल नाम पूछे जाते हैं। किसी भी मनुष्य का पूरा नाम, जैसे कि SH रजा हो गया, MF Hussain हो गए, आरा रजा सूजा जो भी हैं, इन लोग के आगे में कुछ कुछ स्मॉल वर्ड लगे होते हैं, A B C कुछ भी इस तरह से। तो समझ ही रहे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। जैसे कि सबसे सीधा एग्जाम्पल है रसूल क्या तो एक है, मैं भी भूल रही हूँ। तो इस तरह की जो बड़ सिंपल सी बात याद रख लीजिए, जैसे कि विंसेंट वैन गॉग है, मिकेल एंजेलो है, लियोनार्डो दा विंची, तो इन लोग का पूरा पूरा नाम है। उसी तरह से आप लोग के इंडियन पेंटिंग में भी के वेंकटप्पा है, जया अप्पा स्वामी है, MF Hussain है, इस तरह के बहुत सारे आर्टिस्ट हैं। तो इनका पूरा नाम कभी कभी पूछ दिया जाता है, अगर पूरा नाम पूछ दे, इसीलिए मैं ये क्वेश्चंस बनाई हूँ। के वेंकटप्पा का पूरा नाम कृष्णा अप्पा वेंकटप्पा है। नेक्स्ट, या फिर मान लीजिए ऐसे ना पूछ के, के वेंकटप्पा का पूरा नाम ना पूछ के ऐसे भी कर सकता है कि दे दे कि के is stand for, और के is stand for मतलब कृष्णा अप्पा दे दे, कृष्णा दे दे, कृष्णा रेड्डी दे दे, कुछ भी इस तरह से दे दे, तो आप लोग को सही जो के स्टैंड फॉर कृष्णप्पा हो जाएगा। अगर लास्ट में वेंकटप्पा लगा हुआ है तो के वेंकटप्पा का पूरा नाम कृष्णा अप्पा वेंकटप्पा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवी माँ मदर गॉडेस की विशेषता क्या है? ये बहुत ही अंदर पूछा जाता है, ऐसा तो क्वेश्चंस नहीं आते हैं, लेकिन Dsssb में मैं देखी हूँ कि हमेशा ही इस तरह के ही क्वेश्चंस अंदर से पूछे जाते हैं, ऊपरी चीज़ को नहीं पूछा जाता है। कहीं भी आप KVS, NVS या फिर NTA net में भी क्वेश्चन देखेंगे मदर गॉडेस के ऊपर, तो यही पूछा जाता है कि वो कौन से म्यूजियम में संग्रहित है, या फिर उनका डेट क्या है, या फिर उनका मीडियम क्या है, ये सब पूछा जाता है कि ब्रॉन्ज में बना है या फिर टेराकोटा में बना है या फिर किस चीज़ में बना है। बट Dsssb में देखियो कि इस तरह के घुमा के क्वेश्चंस किए जाते हैं। मदर गॉडेस की विशेषता पूछ दी है, तो मदर गॉडेस की विशेषता जो है पंखे नुमार टोपी। आप देखिएगा जब आप मदर गॉडेस को देखेंगे, और मदर गॉडेस आप लोग को मालूम ही है कि टेराकोटा में है, टेराकोटा में मदर गॉडेस है, उनके ऊपर देखिएगा किस तरह से नाग टाइप का ऐसा आपको दिखेगा, तो उसी को हम लोग पंखे नुमार बोल रहे हैं, ठीक है। तो पंखे नुमार टोपी है, सिंपल है। देवी माँ मदर गॉडेस इंग्लिश में बोलते हैं कि विशेषता पंखे नुमार टोपी है। तो पिक्चर को भी देखें, ये नहीं कि सिर्फ पढ़नी है देवी माँ, देवी माँ तो बहुत सारी ही देवी माँ, लक्ष्मी सरस्वती सारे ही देवी माँ है। तो ये जो है सिंधु घाटी से क्वेश्चन हो रहा है मोहनजोदड़ो का देवी माँ मदर गॉडेस। तो इमेज को देखना बहुत ज़रूरी है, इमेज देख लेंगे तो आपको चीज़ों को याद नहीं करनी पड़ेगी और हमेशा हमेशा के लिए वो चीज़ें याद रह जाएंगी। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। दोमाबाड़ कहाँ स्थित है? तो दोमाबाद जो है गोदावरी नदी के तट पर स्थित है दोमाबाड़। अब देखिए दोमाबाड़ सुन के भी ऐसा लग रहा है कि दोमाबाड़ के बारे में मुझे भी ज़्यादा मालूम नहीं है, मैं भी इसे गूगल पे सर्च करूंगी और करती हूँ जब मुझे कोई चीज़ समझ में नहीं आता है। तो आप लोग भी अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आता है तो उसे नेट में, गूगल में जाके, इंटरनेट में जाके जरूर देखिए कि क्या है, ठीक है। तो दोमाबाद गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों आज मैं आप लोग को 22 क्वेश्चंस करवाई हूँ।
आप देखे ही होंगे कि 22 क्वेश्चंस आप लोगों को मैं करवाई हूँ। अगर ये 22 क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो जल्दी जल्दी से हमारे channel Gothroughfineart को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब कर दे। और ये हम लोग को Dsssb 2020 का मैं आपको तैयारी करवा रही हूँ, जो कि Pgt और Drawing के लिए, Drawing टीचर के लिए जो भी भरे हैं उन सभी को ये हेल्पफुल करने वाली हैं। तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कल हम फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे पुराने वीडियो को नहीं देखे हैं तो देख ले, पुराने क्वेश्चंस पेपर मैं सॉल्व की हूँ वो ऐड की हूँ, Dsssb के बहुत सारे नए क्वेश्चंस लाई हूँ उसे ऐड की हूँ, और साथ ही साथ NTA net के फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर के बारे में ढेर सारी क्वेश्चंस और वार्तालाप की हूँ, उसे देख लें। और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल पर visual art, fine art, drawing art, जितने भी आर्ट होते हैं उससे सारे ही क्वेश्चंस आप लोग को मिलेंगे, चाहे वो Dsssb हो, चाहे वो NVS हो, चाहे वो KVS हो, RPSC का एग्जाम हो, लोकसेवा आयोग हो, LT grade हो, UP Tgt pgt, किसी भी तरह की एग्जाम अगर fine art से रिलेटेड है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप जिस भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं, अगर आप JRF clear करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, मैं भी JRF qualify हूँ, नेट क्लियर करना चाहते हैं तो वो भी होगा। आज के लिए इतना ही, bye bye, take care, see.